एक ऐसा फ़ोन चाहते हैं जिसमें एक अच्छा कैमरा हो, अच्छा प्रोसेसर हो, अच्छा बैटरी बैकअप हो, लेकिन समझ नहीं आ रहा कि कौन सा फ़ोन लिया जाए। क्या Vivo T3x 5G phone ठीक रहेगा या Realme Narzo 70x 5G? लिया तो कौन सा फ़ोन लिया जाए, समझ नहीं आ रहा। तो फिर आप सही जगह हैं। मैं इस वीडियो में फुल रिव्यू दूंगा और बताऊंगा कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा। तो फिर क्यों ना वीडियो की शुरुआत सबसे पहले Vivo T3x 5G phone से की जाए। इस फ़ोन के बॉक्स में हमें हमारा फ़ोन, कुछ manual guide, SIM ejector, tool kit, एक कवर केस, 44 वोल्ट का super charger, C type cable देखने को मिलती है। यानी कि इस फ़ोन के साथ में तो हमें एक कंप्लीट फ़ोन बॉक्स देखने को मिलता है। मैं आप सभी को देरी कराऊं, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता। तो चलिए फिर बिना किसी देरी किए इस फ़ोन की लुक एंड डिज़ाइन की बात करें, जो कि इस फ़ोन में हमें काफ़ी यूनिक कैमरा डिज़ाइन देखने को मिलता है। इस फ़ोन में हमें glass front, plastic frame, matte finish, scratchless back body देखने को मिलती है। ये फ़ोन देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, स्पेशली कैमरा डायलर। चलिए इस फ़ोन के वेट की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन का वेट 199 ग्राम्स है। साथ में इस फ़ोन में हमें 8 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। ये फ़ोन हैंडी होने के साथ साथ लाइट वेट भी है। इस फ़ोन में हमें I P sixty four rating यानी कि वाटर एंड डस्ट रेसिस्टेंस भी देखने को मिलती है। चलिए इस फ़ोन की डिस्प्ले की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें I P S L C D panel देखने को मिलता है with one twenty hertz refresh rate. इस बजट में 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट वो शॉकिंग। चलिए इस फ़ोन की डिस्प्ले 393 पीपी डेंसिटी का रेजोल्यूशन 86.5 percent, screen to body ratio 6.7 inches का स्क्रीन साइज देखने को मिलता है हमें इस फ़ोन में। यानी कि डिस्प्ले परफॉर्मेंस तो काफ़ी बढ़िया रहेगी इस फ़ोन में। इस फ़ोन के प्रोसेसर की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें स्नैपड्रैगन 6 जेन 1 प्रोसेसर देखने को मिलता है विद 4 नैनोमीटर चिपसेट, जो कि हमारी गेमिंग परफॉर्मेंस को काफ़ी इन्हेंस कर देता है। इस फ़ोन में हमें एंड्रॉयड 14 वर्जन फोर जी बी तक virtual RAM extend memory, hybrid SIM slot, side mounted fingerprint sensor देखने को मिलता है हमें इस फ़ोन में। जी हाँ, इस फ़ोन में हमें डुअल स्टीरियो स्पीकर्स भी देखने को मिलते हैं। चलिए अब एक अच्छे फ़ोन में एक अच्छा कैमरा तो होना ही चाहिए, इसीलिए इस फ़ोन में हमें डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate है। दूसरा कैमरा हमें डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है, जो कि 2 मेगापिक्सल का है विद 2.4 अपर्चर रेट। ये फ़ोन 4K 30 F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है, लेकिन सिर्फ एट जी बी वाले वेरिएंट में। नॉर्मल वेरिएंट में ये ten eighty P thirty F P S तक की वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है।
8 मेगापिक्सल का selfie camera with 2.1 aperture rate. साथ में इस फ़ोन में हमें LED flash, HDR, panorama, pano, pro, slow motion, time lapse जैसे कैमरा फीचर्स देखने को मिलते हैं। इस फ़ोन का कैमरा 10x जूम तक सपोर्टेड है। ओवरऑल काफ़ी बढ़िया कैमरा देखने को मिलता है हमें इस फ़ोन में। इस फ़ोन का कैमरा डे लाइट के साथ नाइट फोटोग्राफी के लिए भी बेस्ट रहेगा। चलिए ये तो थे इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स। अब क्यों ना इस फ़ोन के बैटरी बैकअप की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें छः हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। ये फ़ोन फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है, क्योंकि इस फ़ोन के साथ में हमें 44 वोल्ट का सुपर फास्ट चार्जर जो देखने को मिलता है। छः हज़ार एम एच बैटरी है, अच्छा बैटरी बैकअप तो होगा ही। नॉर्मल यूसेज करें तो इस फ़ोन का बैटरी बैकअप आसानी से एक दिन से ज़्यादा का है। फाइनली इस फ़ोन के प्राइसिंग की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहले four G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड देखने को मिलता है। दूसरा six G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर फिफ्टीन थाउजेंड देखने को मिलता है। तीसरा और आखिरी eight G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड देखने को मिलता है। हमें तीनों ही वेरिएंट पर ऑनलाइन स्टोर्स पर फिफ्टीन हंड्रेड का क्रेडिट का डिस्काउंट देखने को मिलता है। ये फ़ोन दो कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। चलिए ये तो थे इस फ़ोन के सभी स्पेसिफिकेशंस। तो अब फिर क्यों ना इस फ़ोन को साइड में रखा जाए और बढ़ा जाए हमारे दूसरे फ़ोन की ओर, जो कि Realme Narzo seventy X five G phone है। इस फ़ोन के बॉक्स में हमें हमारा फ़ोन, कुछ manual guide, SIM ejector, tool kit, एक कवर केस, 45 वोल्ट का super VOOC charger, C type cable देखने को मिलती है। यानी कि इस फ़ोन के साथ में भी हमें एक कंप्लीट फ़ोन बॉक्स देखने को मिलता है। चलिए इस फ़ोन के लुक एंड डिज़ाइन की बात करें, जो कि इस फ़ोन में भी हमें काफ़ी यूनिक कैमरा डिज़ाइन देखने को मिलता है। इस फ़ोन में हमें glass front, plastic frame, plastic back body देखने को मिलती है। फिनिशिंग तो काफ़ी बढ़िया है इस फ़ोन की। चलिए इस फ़ोन के वेट की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन का वेट 187 ग्राम्स है। साथ में इस फ़ोन में हमें 7.7 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। लुक वाइज तो ये फ़ोन भी देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलिए इस फ़ोन के डिस्प्ले की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें I P S L C D panel देखने को मिलता है with 120 twenty hertz refresh rate. इस फ़ोन का डिस्प्ले 392 पीपी डेंसिटी का resolution 86.5 percent screen to body ratio 6.7 inches का स्क्रीन साइज देखने को मिलता है हमें इस फ़ोन में।
यानी कि डिस्प्ले परफॉर्मेंस तो इन दोनों फ़ोनों की सेम है। चलिए इस फ़ोन के प्रोसेसर की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें MediaTek Dimensity 6100 plus processor देखने को मिलता है विद सिक्स नैनोमीटर चिपसेट। यानी कि गेमिंग परफॉर्मेंस तो इस फ़ोन में भी काफ़ी बढ़िया रहेगी। इस फ़ोन में भी हमें एंड्रॉयड 14 वर्जन फोर जी तक virtual RAM extend memory, hybrid SIM slot, side mounted fingerprint sensor देखने को मिलता है हम इस फ़ोन में। इस फ़ोन में हमें decent audio and speaker performance देखने को मिलती है। इस फ़ोन में हमें I P fifty four यानी कि डस्ट एंड स्प्लैश रेसिस्टेंस देखने को मिलती है। चलिए इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate है। दूसरा कैमरा हमें 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है विद 2.4 अपर्चर रेट। इस फ़ोन का कैमरा 1080p 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। इस फ़ोन में हमें 8 मेगापिक्सल का selfie camera with 2.0 aperture rate, साथ में LED flash, HDR, panorama, pro, time lapse, slow motion, dual video mode, tilt shifter mode जैसे कैमरा फीचर्स देखने को मिलते हैं हमें इस फ़ोन में। इस फ़ोन का कैमरा 10x जूम तक सपोर्टेड है। कैमरा परफॉर्मेंस तो इस फ़ोन की भी काफ़ी बढ़िया है। नाइट फोटोग्राफी के लिए भी इस फ़ोन का कैमरा बेस्ट रहेगा। चलिए ये तो थे इस फ़ोन के सभी स्पेसिफिकेशंस। तो फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के भी बैटरी बैकअप की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। ये फ़ोन भी फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, क्योंकि इस फ़ोन के भी साथ में हमें 45 वोल्ट का सुपर वूक चार्जर जो देखने को मिलता है। नॉर्मल यूसेज करें तो इस फ़ोन का बैटरी बैकअप आसानी से 15 टू 20 आवर्स तक का है। तो फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के प्राइस को जाना जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहले four G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर ट्वेल्व थाउजेंड देखने को मिलता है। दूसरा six G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड देखने को मिलता है। हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर स्पेशली अमेज़न पर वन थाउजेंड कूपन डिस्काउंट भी देखने को मिलता है। ये फ़ोन दो कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। चलिए ये तो थे इस फ़ोन के सभी स्पेसिफिकेशंस। अब बात करते हैं कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं प्राइस की, जो कि मेरे अकॉर्डिंग वन थाउजेंड का डिफरेंस रहेगा after deducting all discounts. Display and camera performance तो इन दोनों फ़ोनों की मुझे सेम लगी, लेकिन हमें प्रोसेसर और बैटरी बैकअप वीवो के फ़ोन का ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलता है। गेमिंग के लिए भी वीवो का फ़ोन ठीक रहेगा। लुक वाइज तो ये दोनों फ़ोन ही यूनिक लग रहे हैं, कलर कॉम्बिनेशन भी काफ़ी डिफरेंट है।
देखिए, अगर आपका बजट थोड़ा कम है तो ये realme का फ़ोन भी सफिशिएंट रहेगा, वरना तो वीवो का फ़ोन ही एक allrounder best budget friendly 5G phone रहेगा।